नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel the corrective show. Friends, आज के वीडियो में हम बात करेंगे angel numbers के बारे में। अब तक अगर आप मेरे वीडियोस को रेगुलरली देखते आ रहे हैं तो इतना तो आपको पता चल ही गया है कि numbers यूनिवर्स की कोड लैंग्वेज होते हैं और जब ये numbers आपस में सिंक्रोनाइज्ड होकर हमें दिखाई देते हैं तो न्यूमरोलॉजी की भाषा में इन numbers को angel numbers कहा जाता है। जैसे triple one, double one double one, triplets में दिखाई देने वाले numbers four one four one, twelve twelve, twelve twenty one, five zero five, one two three four, four five six, eight zero eight and so on. तो इस तरह के numbers को न्यूमरोलॉजी में angel numbers कहा जाता है। इन स्पेसिफिक angel numbers के थ्रू यूनिवर्स हमें कुछ खास मैसेजेस कन्वे करने की कोशिश करता है। इन numbers में से सबसे पावरफुल और लाइफ चेंजिंग angel number है 1111। इसके बाद सेकेंडरी angel numbers होते हैं जो ट्रिपलेट्स की फॉर्म में दिखाई देते हैं, तो इनका अपना अपना एक अलग मीनिंग होता है। आज के वीडियो में हम सिर्फ angel number 1111 की बात करेंगे। तो चलिए पता करते हैं कि यूनिवर्स इस angel number के ज़रिए हमें क्या मैसेज कन्वे करना चाहता है। फ्रेंड्स, न्यूमरोलॉजी में नंबर वन रिप्रेजेंट करता है प्लेनेट सन को और यही नंबर न्यूमरोलॉजी के सभी एक से लेकर नौ numbers को एनर्जी प्रोवाइड करता है। इस तरह से सबसे स्ट्रांग नंबर वन का एक साथ चार बार दिखाई देने का अर्थ है कि अब तक चली आ रही आपकी सभी परेशानियों का अंत हो गया है। एक नई शुरुआत करने का समय आ गया है। सब दुख चिंताओं को भूलकर एक नए जीवन की शुरुआत करने के लिए खुद को तैयार कर लीजिए। आपका आने वाला समय बहुत सारा गुड लक लेकर आएगा। अभी तक जो कुछ आप प्लान कर रहे थे उसे इम्प्लीमेंट करने के लिए ये सबसे बेस्ट टाइम है, क्योंकि आपके गार्डियन angels पूरी तरह से आपकी मदद करने के लिए पहुंच गए हैं। अब अगर आप अपने सेट गोल्स को लेकर एक क्लियर माइंडसेट के साथ आगे बढ़ते हैं तो कामयाबी सिर्फ और सिर्फ आपको ही हासिल होगी। So that's all for now. Stay healthy, stay safe.